ये तीन शुप संकेत बताते हैं आप होने वाले है करोड़ पती वस्तुशस्तर के अनुसार कहा जाता है कि जब किसी व्यक्ति पर धन दौलत की बोचार होने वाली होती है यानि वह अमीर बनने वाला होता है तो प्रकृती देती है कुछ खास संकेत अमीरी आने से ठीक पहले यह तीन शुप संकेत मिलने लगते हैं कभी भी इगनौर न करें यह शुप संकेत बताते हैं कि आपके जीवन में कुछ न कुछ बड़ा और सुकत बदलाव आने वाला है और माता लक्ष्मी जल्द आपके घर में पधारने वाली है हिंदु दर्म में मालक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है जिस इनसान पर मालक्ष्मी महरबान हो जाए उसके घर कभी पैसों की तंगी नहीं रहते मालक्ष्मी को प्रसंद्ना करने के लिए लोग घर में तरह तरह के उपाएव करते रहते हैं ऐसी मान्यता है कि जिस घर पर मालक्ष्मी की कृपा रहती है वह कुछ शुब संकेत भी दिखाई देते हैं ये संकेत इनसान के अमिर होने से पहले दिखाई दे सकते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाते है कि माता रानी का अशिरुवाद आप पर बना रहे तो इस वीडियो को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखे पहला हातों में खुजली होना जोतिश शस्तर के अनुसार यदि किसी पुरुष के दाये और महिला के बाय हाथ में खुजली हो रही हो तो यह शुप और अशुप संकित माना जाता है इसका मतलब है कि जीवन से धन से जुड़ी समस्या दूर होने वाली है और आर्थिक स्तिती मजबूत होने वाली है संकेत माना जाता है यह संकेत बताता है कि आपका बुरा समय अब अच्छे समय में बदलने वाला है साथ ही जीवन में कोई बड़ी उपलब्दी आपके हाथ लग सकती है तीसरा अगर आपके घर में अचानक से लाइन में चलती हुई काली चीटिया नजर आए और वो खाने की चीजों पर तूटना शुरू कर दे तो समद लीजिए आपके घर में मा लक्षमी प्रविश कर चुकी है या घर में पैसा आने का संकेत भी हो सकता है चोहता अगर आपके घर में तुलसी का पौदा खूब घना और हरा भरा हो जाए तो यह मानना चाहिए कि अब आपके घर में खुश्याली के साथ धन और सम्रुद्दी भी जल्दी आने वाली है पाचवी कही जानकारों के अनुसार जाडू और लक्षमी माता का भी गहरा संबंद होता है ऐसे में अगर आपको सुभा सुभा कोई जाडू लगाते दिख जाए तो समझे आप जल्दी अमेर बनने वाले हैं सुभा के वक्त गर से ऑफिस जाते समय आपको रोजाना पास जिन तक कोई जाडू लगाते हुए दिखे तो समझ लीजिए कि अब आपके सभी कश्ट दूर होने वाले हैं मालक्षमी की कुरुपा आपके उपर होने वाली है दोस्तो आज की हमारी वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट करके बताए अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में जै मालक्षमी जरूर लिखे मातलक्षमी आप पर सदैव अपनी कुरुपा बनाए रखे विडियो के अंतक बने रहने के लिए धन्यवाद